Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्लास सेवन्थ का चैप्टर नंबर फर्स्ट Integers, जिसकी Exercise 1.3 का क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 है हमारे पास वेरीफाई द फॉलोइंग। आपके पास में क्वेश्चन नंबर 2 में दो पार्ट है, दोनों पार्ट इस वीडियो के अंदर डिस्कस किए जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको वेरीफाई करना है, वेरीफाई मीन्स जो एल एच एस है और आर एच एस है उसको इक्विवेलेंट प्रूफ करना है। क्लियर है? वेरीफाई मतलब क्या होता है, वेरीफाई द फॉलोइंग बोला है ना आपको, तो यहाँ पर आपको एल एच एस और आर एच एस को सॉल्व करना है और एल एच एस और आर एच एस को इक्विवेलेंट प्रूफ करना है। क्लियर है बात? तो यहाँ पर कैसे करेंगे हम, तो देखिए यहाँ पर ए, ए पार्ट क्या है हमारे पास में, 18 इंटू सेवन प्लस माइनस थ्री ब्रैकेट, फिर 18 इंटू सेवन, पहले हम नोट कर लेते हैं क्वेश्चन को, ठीक है, 18 इंटू माइनस थ्री और फिर ब्रैकेट क्लोज। अब थोड़ा सा मैं आपको चीज़ें समझा रहा हूँ, उनको थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। देखो जब भी आपको दो साइन दिखेंगे उनको एक साइन करना है, सबसे पहली बात। जब दो साइन दिखेंगे उनको एक साइन करना है। कैसे करते हैं एक साइन? अगर आपके पास में दो सिमिलर साइन है, मतलब माइनस माइनस है, तो साइन क्या बनेगा, आपको मैंने बताया था प्लस प्लस, ठीक है, प्रीवियस वीडियो में भी बताया था। और अगर प्लस प्लस दिखेगा तो भी प्लस, दो साइन डिफरेंट दिखेंगे मतलब माइनस प्लस दिखेगा तो माइनस, या प्लस माइनस दिखे तो भी माइनस। मतलब कहने का मतलब है कि सेम साइन दिखेंगे तो प्लस होगा, डिफरेंट साइन दिखेंगे तो माइनस होगा। बस ये इतनी सी बात ध्यान रखना। क्लियर है बात? तो चलिए शुरू करते हैं। जब दो साइन आएंगे जब की बात है, देखो यहां पर 18 है, तो आप पहले इनको मत करो, पहले ब्रैकेट्स को सॉल्व करो। ब्रैकेट देखो ये वाला है, एक ओपन जो बड़ा ब्रैकेट है, बिग ब्रैकेट, उसमें सेवन प्लस माइनस थ्री है, तो पहले इसे सॉल्व करो। आप डायरेक्ट ऐसे मत करना 18 इंटू सेवन कर दो, नहीं, पहले इस ब्रैकेट को सॉल्व करो। देखो ये ब्रैकेट दिख रहा है, इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ब्रैकेट को सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर 18 है बार, तो मैंने लिख दिया 18, 7 प्लस माइनस थ्री। देखो यहाँ पर दो साइन दिख रहे हैं आपको साथ में, प्लस और फिर माइनस। प्लस माइनस क्या होगा, तो आप कहोगे माइनस होगा सर, तो सेवन माइनस थ्री लिख दो। क्लियर है? दो साइन जहां पर भी दिखेंगे उसको एक साइन करना है। 18 इंटू सेवन, एटीन इंटू सेवन कितना होता है, एटीन सेवन जा वन ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, प्लस एटीन इंटू थ्री कितना होता है, एटीन इंटू थ्री होता है एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर, ठीक है। तो कितना आएगा, माइनस का 54। आपको पता है ना, eighteen into three, eighteen into minus three है, तो एटीन इंटू माइनस थ्री क्या होगा, माइनस का 52। क्यों करा, क्योंकि जो माइनस साइन है वो ऑड नंबर ऑफ टाइम्स है, मतलब वन टाइम है ना। मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था आपको कैसे अपन साइन का करते हैं, तो अगर प्रीवियस वीडियो नहीं देखी तो ध्यान से देखना, ठीक है। तो ऑड नंबर ऑफ टाइम्स है, मतलब वन टाइम्स है अगर हमारा माइनस साइन तो क्या आएगा, माइनस आएगा। इवन नंबर ऑफ टाइम्स होता है अगर माइनस साइन तो हमारा प्लस आता है, ये बात ध्यान रखना। अगर माइनस आपको दो बार दिख जाए तो आंसर प्लस आएगा, माइनस चार बार दिख जाए तो आपका प्लस आएगा, माइनस तीन बार दिखे तो हमारा माइनस आएगा। इवन नंबर ऑफ टाइम्स तो प्लस और नंबर ऑफ टाइम्स तो माइनस, ठीक है, मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था।
अब इसे सॉल्व करते हैं आगे, तो देखिए यहाँ पर 18 है, सेवन माइनस थ्री अगर हम करते हैं तो 4 आता है, कर लो सॉल्व। अब देखो यहाँ पर 126, जहाँ पर दो साइन है उनको एक साइन करना है, तो यहाँ पर प्लस और माइनस दोनों साइन साथ में आ रहे हैं, प्लस माइनस आपको पता है क्या होता है, डिफरेंट साइन है मतलब माइनस आएगा 54। मतलब जहाँ पर भी आपको दो साइन दिख रहे हैं ना उनको एक साइन कर दो, बस सिंपल सी बात है। 18 इंटू फोर कितना होता है, 72 होता है, ठीक है। और 126 माइनस फिफ्टी फोर कितना होता है निकालना पड़ेगा, 6 में से 4 लेस करेंगे 2 आएगा, यहाँ पर 12 में से 5 लेस करेंगे 7 आएगा। कितना आ रहा है यहाँ पर 72। क्लियर है बात? मतलब कहने का मतलब है कि हमारा एल एच एस जो है वो आर एच एस के इक्वल आ गया। एल एच एस अगर आर एच एस के इक्वल आ रहा है इसका मतलब क्या है कि भाई वेरीफाइड हो गया, तो हैंस वेरीफाइड। क्लियर है? मैंने आपको शुरू में बताया था एल एच एस को आर एच एस के इक्वल प्रूफ करना है आपको। क्लियर है क्या बात, बताओ। चलो बी पार्ट करते हैं अब। बी पार्ट में क्या है भाई, माइनस का 21 इंटू माइनस का 4 लिख लेते हैं हम पहले, माइनस का 21 into minus four plus minus six is equals to minus का 21, ठीक है, और इंटू माइनस का 4, फिर ब्रैकेट क्लोज बिग वाला, plus bracket open minus twenty one into minus six bracket close. ठीक है भाई, क्वेश्चन नोट हो गया अपना। ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन था, ये सेकंड वाला पार्ट है बी। देखो माइनस का 21 इंटू माइनस का 4 प्लस माइनस सिक्स, ठीक है, यही है ना क्वेश्चन। तो मैंने आपको जैसा कि अभी बताया ब्रैकेट, देखो यहाँ पर मैंने एक ब्रैकेट नहीं लगाया ये वाला, ठीक है, जब भी मैं सोचूं थोड़ा ऐसा कैसा लग रहा है, ठीक है, और यहाँ पर एक ब्रैकेट नहीं लगाया। तो मैंने आपको बताया था बिग ब्रैकेट को सॉल्व करो पहले, ठीक है, यहाँ तो अपन ने सही लगाया ना, ठीक है। तो बिग ब्रैकेट कौन सा वाला है, ये वाला है एक तो, तो यहाँ पर तो माइनस ट्वेंटी वन रहने दो इंटू, इसको सॉल्व करो तो देखो ये सॉल्व होके क्या बन जाएगा अपना माइनस का 4, जहाँ पर दो साइन दिख रहे हैं उनको एक साइन करना है, माइनस फोर लिख दिया। अब देखो यहाँ पर प्लस है, यहाँ पर माइनस है, दोनों साइन एक साथ आ रहे हैं ना, यहाँ पर क्या हो जाएगा प्लस माइनस माइनस सिक्स, मतलब जहाँ पर दो साइन एक साथ आते हैं उनको एक साइन करना है, सिंपल सी बात है। चलो ये कर दिया हमने, इज इक्वल्स टू, अब माइनस का 21 है, अब देखो ये वाला ब्रैकेट दिख रहा है आपको, ये ब्रैकेट बिगर वाला ब्रैकेट यहाँ पर क्लोज हो रहा है, यहाँ पर ओपन हो रहा है, पहले इसको सॉल्व कर लो। 21 इंटू फोर कितना होता है बताओ, 84 होता है, 84, और देखो कितने टाइम्स आ रहा है minus, even number of times आ रहा है, और इवन नंबर ऑफ टाइम्स अगर माइनस आता है तो आंसर क्या आता है हमारा, प्लस का आता है, तो प्लस का 84, ठीक है, ये 84 प्लस का आ गया। फिर यहाँ पर क्या है, देखो यहाँ पर प्लस है, फिर इसको भी सॉल्व कर लो, 21 इंटू सिक्स कितना होता है, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, वन ट्वेंटी सिक्स होता है, ठीक है, 126 होता है। अब देखो माइनस कितने नंबर ऑफ टाइम्स आ रहा है, टू टाइम्स, टू टाइम्स मतलब इवन नंबर ऑफ टाइम्स, मतलब जो वैल्यू आएगी वो किसकी आएगी हमारी, प्लस की आएगी, मतलब प्लस का हम लिख सकते हैं, प्लस का या वन ट्वेंटी सिक्स लिख दो, ये लीजिए, ठीक है। अब हम सॉल्व कर लेते हैं, तो माइनस का 21 into minus four minus six क्या होगा हमारा, माइनस फोर और माइनस सिक्स, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, मतलब इन दोनों को प्लस करेंगे, कैलकुलेशन जो परफॉर्म की जाएगी वो प्लस की की जाएगी 10, लेकिन वैल्यू किसकी आएगी हमारी, माइनस की आएगी, आपको पता ही है, ठीक है। इज इक्वल्स टू, क्योंकि दोनों माइनस के हैं तो माइनस की वैल्यू आएगी, और अगर एक प्लस एक माइनस का होता है तो वहां पर अपन कैसे देखते हैं कौन सी सिंबल आएगा, सिंबल के लिए हम देखते हैं कौन सी वैल्यू बड़ी है, जो वैल्यू बड़ी होती है उसके आगे जो साइन होता है वो लगाया जाता है। क्लियर है। यहाँ पर देखो प्लस का 84 है, ठीक है, मैंने लिख दिया 84। फिर क्या है प्लस प्लस, ये देखो दो साइन आ रहे हैं, प्लस प्लस तो प्लस प्लस तो प्लस ही होगा, 126 कर दो। 21 देखो माइनस का 21 इंटू माइनस का 10, पहले 21 को 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो 210 आएगा। अब सिंबल की बारी, माइनस माइनस क्या होगा, प्लस ही होगा, क्योंकि even number of times minus है, मतलब जो आंसर आएगा वो प्लस का आएगा, ठीक है, तो प्लस का 210। यहाँ पर देखो 84 प्लस 126 करो तो 126 प्लस 84 अगर कहते हैं तो कितना आएगा, सॉरी 210, किसका, प्लस का ही आएगा, सिंपल सी बात है। तो कितना आ गया भैया हमारा 210, ठीक है। मतलब कह सकते हैं हम कि एल एच एस जो है वो आर एच एस के इक्वल है और L H S R H S के इक्वल आ गया, मतलब ये क्या हो गया भैया हमारा प्रूफ हो गया, वेरीफाइड हो गया। क्लियर है क्या बताऊं? तो इसके लिए सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, सिंबल वाला। सिंबल कैसे, मतलब इवन नंबर ऑफ टाइम्स अगर माइनस है तो क्या होगा, प्लस होगा, ऑड नंबर ऑफ टाइम्स अगर माइनस है तो माइनस होगा। बस ये आपको कॉन्सेप्ट याद रखना है। और एक ब्रैकेट वाला गेम, ब्रैकेट वाला याद रखना, ब्रैकेट को ही सॉल्व करना है, नहीं तो स्टूडेंट कहाँ गलती करता है, 18 को इंटू कर देंगे 7 से डायरेक्ट, नहीं, पहले ब्रैकेट सॉल्व करो, ठीक है। जैसे कि अपने को इस वाले क्वेश्चन में मैं यहाँ पर भी समझाता हूँ, देखो ये वाला ब्रैकेट दिख रहा है, पहले इसको ब्रैकेट को सॉल्व करो, मतलब इस ब्रैकेट में जो वैल्यू है उनको सॉल्व करो, जैसा कि अपन ने किया, ठीक है। और यहाँ पर देखो ये दोनों ब्रैकेट दिख रहे तो इन दोनों को अपन ने सॉल्व कर लिया था साथ में। सिमिलरली यहाँ पर देखो, यहाँ पर 21 इंटू माइनस फोर मत करना, पहले अपने को ये ब्रैकेट सॉल्व करना है तो हमने ब्रैकेट सॉल्व करा। यहाँ पर ये दोनों ब्रैकेट दिख रहे तो हमने इन दोनों ब्रैकेट को सॉल्व करा। तो ब्रैकेट का गेम है एक तो, और एक सिंबल का गेम है, इनको आपको समझना पड़ेगा। क्लियर है बात? तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.